तो अभी हम मंदिर के जा सामने हैं हम ऐसे जनरेशन के हमें हिंदी भी शीखने के लिए बहुत टाइम गाया तो इस मंदिर की इमान्यता है तो कैसे सारे आई होप सारे बड़ी आउंगे तो आज शूट का लास दिन है अभी सुबह के पांच बज रहे हैं और हम जा रहे हैं पूर्नागिरी टेंपल मैं भी फर्स टाइम जाओंगा आप लोग को भी दिखाऊंगा अभी हम है टनक पूर में और टीम रेडी हो चुकी ह सामान च्छत में चड़ाया जा रहा है यह देखिए मैं जाओं आई नोवा में तो यहां से अभी निकलते हैं चाइवाई पीते हैं और फिर अपनी जन्नी गंट्रियू करते हैं फिर आज आपको दिखाते हैं पूर्नागिरी टेंपल कि मत अभी हम पूर्णाखिरी की पार्किंग में पहुँच चुगे हैं और यहां से हमें ट्रैक करके जाना है तीन क्लोमेटर ट्रैक है और काफी अच्छा लग रहा है रहा है यहां ठंड लगरी है टनखभ़ू में तो गर्मी थी वट्यों ठंड के अघम है और यहां से हमारी गारे हैं एहां से में जाना है तो यहां से हम ट्रेवल स्टाड खिरने वाला है 3 km की जर्णी और सर लोग भी हमारे साथ जाने वाले तो हमारे इतने दिनों के पार्टनर हमारे पंकत्षर तो आज यही गाइड करेंगे और इनके साथ जब से में आया हूं मेरे हर मंदिर में इतने अच्छे दर्शन हो रहे हैं क्योंकि पहले हम पूरी गाइडेंस ले रहे हैं और उसके बाद दर्शन कर रहे हैं तो यह पूरा यहां से आपको सीडियां चड़नी है सब लोग ठक गए है तो यह तीन किलोमेटर का खड़ा ट्राक है और मेरे साथ पंकर से चल रहा है काफी ठक भी गए है कि अगर यह तो हम कहीं नीचे रूख जाते नीचे रूख जाते हैं तीन किलोमेटर का ट्रैक और सीडियां रास्ते में काफी सारे धरमशाला और काफी सारी प्रिशाद के दुगाने मिल जाती है आप यह से प्रशाद ले सकते हों चाई पी सकतो ब्रेकफास्ट वगरा सब कुछ जाता है नहाने की व्योस्ता भी है तो धरम साला की कोई कमी नहीं है आपे क्या कहते हो आप योगी भाई मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा मैंने अपनी जीवन में वैसे काफी मंदिरों में दर्शन किये हैं वैश्णो यात्रा अमंणाजी आत्रा के दारनाजी की यात्रा मगर यहांके यात्रा मार्ग में जितनी हैरने की सुएधा हैं मैं देख रहा हूँ मतलब कंबल के साथ हर चीज के साथ ऐसा मैंने बहुत कम देखा है और सबसे बड़ी बात जो यात्रा की टाइम पर एक सबसे ज्यादा महत्पूर्ण चीज होती है वह होती है आपका सुबह के फ्रेश होने के लिए जगे तो यहां पर हर शेल्टर के अंदर ट्वैलेट्स और बाथ सब्सक्राइब नहीं है तो अभी रास्ते में स्वध डालू मिले हैं हमें इन से पूस्ते कैसा एक्सपीरियंस ना नीचे से ऊपर चड़ने का तो यह इसी से आप लोग को दिक्कत है नहीं रखेंगे नहीं रखेंगे जिबकि आप शद्धा से जो काम कर रहें वह शद्ध आप लोग पेले भी आए हो या और यहां से कितना आप ही रह जाता है थोड़ी दुर रहे जाता है कि चड़ाई कंप्लीट करके हम मंदिर के पास पूंच चुके है यह रह सामने मंदिर जैम आता दी और यहां से आप नजारे देख सेखेंगे यह पूरा व्यूपॉइंट है तो सबसे अच्छी चीज है यहां पे यह जो आप पहाड देख रहे हो यह लेप्ट वाला यह लेप्ट वाला जो पहाड है यह है नैपाल और यह है इंडिया और यह रिवर ही इसका बॉर्डर एरिया है तो यह देखिए नैपाल में भी टेंपल और यहां से देखिए आप पुरा नैपाल आप इजीली क्रॉस कर सकते हो यहां से बिना पास्पोर्ट के तो आप जा रहे हम मंदित दर्शन करते हैं देखिए भक्त जनों की इतनी लंबी कतार है आपे देखको हमलों भीम में वहां प्रवयाइट है नेले वहां दो यहें करें करें हम इसे जन्रेशन के हमें हिंदी बी शीखने के लिए बहुँट टाइंग बार दैमाठा दिख मान सब्सक्राइब तो अभी अम मंदिर के जच सामने है और आप लाइंग देख सकते हो अंदर अभी शूप सर गया भूँता है यह चीचा है है यह चाहित तेनों अच्छे अच्छे दर्शन हो चुके हैं जय माता की ही तो इस मंदिर की मान्यता है कि अगर आप लोग नीचे से दर्शन करने आ रहे हो तो जो भी धरम साला है वो सब फ्री आप पॉश्ट है सिर्फ आप अपनी इच्छा से प्रशाद या कुछ भी सामागरी ले के आप वहां पर रुख सकते हो आराम से और यह है यहां के चार महीने यहां मेला चलने वाला है तो भगवान बुलाएंगे यहां से अब टीम अपना मुंबई जा रही है और हम जा रहे हैं तेरा दून तो इच्छे अभी सब गाड़िये बैठ गए तो सलोग सब गाड़िये बैठ गए तो यह सर लोग भी जाने वाले हैं वाइब भाइब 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 तो बागी की टीम यहां पर और यह रहे गुच हमारे साउंड डादा यह हमारे ड्राइबर भिया पंकाट सर अब जो बट्सप अब जिटेश और मिलते हैं फिर आप से जल्दी ठीक है आप तो हमार सा कंटीनिव हो ना भाइब बाइब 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 जल्दी अब बागवान साथ अभी देरा दुन जा रहे हैं वापिस तो रास्ते की मस्ती भी दिखेगी आपको अभी कुछ पैतान यह देरा दुन जा रहे हैं दिल्ली जा रहे हैं कुछ कुछ